तो 1 मई 2024 से 14 मई 2025 तक देवगुरु बृहस्पति वृषभ राशि में गोचर करेंगे। वृषभ राशि का ये गोचर मीन लगन वालों के लिए कैसे प्रभाव लेकर आएगा, इसके बारे में हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं। देखिए, अगर आपका मीन लगन है तो आपके चार्ट में बृहस्पति लगन और दसम भाव के स्वामी बनते हैं। दसम भाव जहां इनका मूल त्रिकोण साइन धनु है और आपके लगन में मीन राशि है, तो लगन में मीन राशि और दसम भाव में धनु राशि के होते हुए आपके चार्ट में बृहस्पति दो महत्वपूर्ण भावों के स्वामी बनते हैं और दोनों ही केंद्र भाव के अंतर्गत आते हैं। ऐसे में अगर हम बृहस्पति के ट्रांजिट को देखेंगे तो बृहस्पति आपके तीसरे भाव में ट्रांजिट कर रहे हैं। तीसरा भाव जहां वृषभ राशि है और वृषभ राशि है वो कालपुरुष के हिसाब से दूसरे भाव की राशि मानी जाती है और ये शुक्र की राशि है। अब ऐसे में शुक्र और बृहस्पति दोनों की ही प्लेसमेंट आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है अगर आपको इस बृहस्पति के ट्रांजिट के रिजल्ट का विचार करना है तो। साथ साथ में आपका जो बृहस्पति है कैसी कंडीशन में आपके चार्ट में बैठा हुआ है, कितना मजबूत है, क्या वो वास्तव में वक्री है या आपका शुक्र कितना स्ट्रांग है, तो ये सब आपको चेक करना पड़ेगा अपने इंडिविजुअल चार्ट में। अब देखिए, बृहस्पति वैसे अगर देखा जाए तो इस ट्रांजिट के दौरान काफ़ी शुभ परिणाम, काफ़ी अच्छे परिणाम देने वाले हैं। अब हो सकता है कुछ केस में आपका बृहस्पति बहुत ही ज़्यादा पीड़ित स्थिति में चार्ट में हो या बहुत ही खराब स्थिति में हो, तो कुछ जो रिजल्ट है उनमें कमी आ सकती है। साथ ही जिन जातकों को अभी बृहस्पति की महादशा चलेगी इस ट्रांजिट के दौरान या अंतर्दशा वगैरह चलेगी, उन जातकों को इसके प्रभाव सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगे। तो कौन-कौन से बड़े परिवर्तन आपकी लाइफ में आ सकते हैं। एक और बात यहाँ पर, बृहस्पति जो भी इस ट्रांजिट के दौरान रिजल्ट्स देने वाले हैं वो रिजल्ट्स को आप हमेशा होल्ड कर पाएंगे, बहुत लंबे समय तक उन चीज़ों को आप बनाकर रख पाएंगे। साथ ही आपको धन संबंधी फायदा अगर होता है, प्रॉपर्टी संबंधी कोई लाभ होता है, तो वो आपके पास लंबे समय तक रह पाएगा। ऐसे में बृहस्पति देखिए सबसे पहले तो तीसरे भाव में ही ट्रांजिट कर रहे हैं। तीसरे भाव में ट्रांजिट के होते हुए देखिए तीसरा भाव जो है वो आपकी क्षमता का है, आपका जो मेहनत है, हार्डवर्क है, उसका है। ऐसे में बृहस्पति आपको एक ज्ञान का इंसाइट देंगे। ज्ञान रूपी इंसाइट जब आपको मिलेगा तो आपको क्लियरली ये नजर आने लगेगा कि अब आप कौन से रास्ते पर जाने वाले हैं, कौन सी साइड में आपको जाना चाहिए, कौन सा रास्ता आपको चुनना चाहिए। आपके करियर में इस समय आप अपने परिवर्तन के लिए देख सकते हैं। अगर आपने कोई टारगेट डिसाइड करके रखा है आपको प्रमोशन वगैरह के लिए या जॉब में कोई ना कोई बड़ा परिवर्तन आ सकता है। साथ ही साथ आपके ऊपर कुछ एक्स्ट्रा रिस्पॉन्सिबिलिटीज आ सकती हैं। साथ ही आप इस समय काफ़ी मेहनत करेंगे, अपनी मेहनत के बल पे आप आगे बढ़ेंगे। अगर आपने मेहनत नहीं किया, हार्डवर्क नहीं किया, तो इस समय उतने अच्छे परिणाम मिलने की उम्मीद मत करना। बृहस्पति तीसरे भाव में ट्रांजिट करें। तीसरे भाव का जो ट्रांजिट है कुछ नया सीखने के लिए, क्योंकि बृहस्पति ज्ञान के कारक हैं, ऐसे में नए सीखने में कुछ रुचि आपकी हो सकती है। आप ज्ञान कुछ भी हो सकता है, फाइनेंस का ज्ञान हो सकता है, आध्यात्म का ज्ञान हो सकता है, या अपने प्रोफेशन से रिलेटेड आपका कोई भी ऐसा काम हो सकता है जो आप अपनी क्वालिटीज़ को बढ़ा रहे हैं, आप अपनी एबिलिटी को बढ़ा रहे हैं। तो ऐसे में कुछ ना कुछ नया लर्निंग पे फोकस जरूर करिएगा इस बृहस्पति के ट्रांजिट में। साथ ही साथ आपको अगर लिखने में रुचि है, जैसे आर्टिकल वगैरह लिखने में रुचि है या कुछ भी आपको अदर चीज़ें लिखने में रुचि है या कोई एनालिसिस करने में रुचि है तो वो आप कर सकते हैं। साथ ही साथ क्योंकि कम्युनिकेशन के हाउस में बृहस्पति का ट्रांजिट हो रहा है, ऐसे में इस बात की बहुत प्रबल संभावना बनती है कि बृहस्पति आपको कम्युनिकेशन से रिलेटेड कोई ना कोई काम देने वाले हैं। बृहस्पति के इस ट्रांजिट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप कुछ यात्राएं भी करेंगे, आप कुछ छोटी और लंबी दूरी की यात्राएं करेंगे जिन यात्राओं से आपको काफ़ी फायदा होगा। ये यात्राएं आपके पर्सनल किसी काम से हो सकते हैं, किसी रिलेटिव के काम से हो सकती है और मेनली ये जो यात्राएं होंगी वो आपके प्रोफेशनली किसी काम से हो सकती हैं। तो आपके प्रोफेशन पे ज़्यादा से ज़्यादा आपका फोकस रहना चाहिए। साथ ही साथ आपकी जो हेल्थ है, आपका जो बॉडी का एक्टिविटी है, उस पर भी फोकस करिएगा। बट देखिए मेनली जो बृहस्पति हैं ज्ञान के कारक हैं। ज्ञान के कारक होने की वजह से अब थर्ड हाउस में जब भी इस प्रकार से ट्रांजिट करेंगे तो आप खुद तो ज्ञान ग्रहण करेंगे करेंगे, आप दूसरे लोगों को भी अच्छा इंसाइट दे पाएंगे अपने ज्ञान के द्वारा, अपनी बुद्धि के द्वारा। साथ ही आपकी निर्णय क्षमता बढ़ेगी, आप में काम करने की जो क्षमता है वो बढ़ेगी। साथ ही साथ आपका जो हेल्थ है, आपका जो बॉडी है, आपके ज्ञान के साथ मिलकर काम करेगा। ऐसे में आपके सफल होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा है। कोई भी काम अगर आप कर रहे हैं, जैसे आप अपने जॉब से रिलेटेड कोई काम कर रहे हैं या कोई भी अदर काम कर रहे हैं, तो ऐसे में ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कीजिएगा हार्ड वर्क पे, अपने माइंड पे। आप अपनी काबिलियत को पहचानिएगा और अपनी काबिलियत को ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग में लाइएगा। साथ ही अब बात करें अगर एजुकेशन की, जैसे कि आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के हिसाब से अब आप काम कर पाएंगे। अब देखिए हम सबसे पहले देखते हैं बृहस्पति की दृष्टियों को। बृहस्पति सबसे पहले आपके सातवें भाव पर दृष्टि डालेंगे। सातवां भाव जहां कन्या राशि है, अगर आपको पार्टनर के साथ किसी भी प्रकार का इस समय इश्यू आ रहा है या आपको जॉब वगैरह में कोई इश्यू आ रहा है, जैसे कोई भी इश्यू इस प्रकार का हो सकता है जहां पे पार्टनर का सहयोग आपको नहीं मिल रहा या आपको किसी व्यक्ति का सहयोग नहीं मिल रहा, या आपको हो सकता है बिजनेस वगैरह में काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं, बिजनेस वगैरह में पार्टनरशिप वगैरह आपको अच्छी नहीं मिल रही, तो ऐसे में आप थोड़ा सा फोकस करके चल सकते हो। बृहस्पति का सातवें भाव को देखना, क्योंकि बृहस्पति आपके लगन के स्वामी हैं, ऐसे में आपकी प्रतिष्ठा को बढ़ाने वाले हैं, आपके हार्डवर्क को बढ़ाने के साथ साथ आपको बहुत ही एक क्लियर इमेज दिखाने वाले आपकी लोगों को। ऐसे में लोगों का जो प्रभाव है या लोग जो आपके बारे में सोच रहे हैं, वो विचार कर रहे हैं, वो काफ़ी पॉजिटिव दिखता है। ऐसे में हर कोई आपको मान सम्मान देगा, आपके अपने एफर्ट्स की वजह से आपकी मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। बृहस्पति का सातवें भाव को देखा जाना आपके विवाह के प्रबल चांसेस बनाता है। साथ साथ में आपके जीवन साथी के साथ आपका कोई ट्रेवल हो सकता है। आपको अपने बिजनेस पर्पज से भी यात्रा को देखना चाहिए। आपके बिजनेस पर्पज से कोई लंबी दूरी की और छोटी दूरी की यात्रा हो सकती है।
तो हम इस निष्कर्ष पर अवश्य पहुँच सकते हैं बृहस्पति के इस ट्रांजिट में कि आप काफ़ी ज़्यादा हार्डवर्क करने वाले हैं, आप काफ़ी ज़्यादा ट्रेवल भी इस बृहस्पति के ट्रांजिट में करने वाले हैं। साथ ही सप्तम भाव को बृहस्पति देख रहे हैं, ऐसे में जीवन साथी से कुछ सहयोग आप निश्चित रूप से अपेक्षित रख सकते हैं। बृहस्पति उसके बाद देख रहे हैं आपके नवम भाव को। नवम भाव जहाँ वृश्चिक राशि है, यहाँ नवम भाव को देख रहे हैं तो अब बृहस्पति आपको सपोर्ट करेंगे लंबी दूरी की यात्राओं में, आपकी उच्च शिक्षा में, साथ साथ में आपको अगर विदेश यात्रा करनी है या किसी अदर स्टेट में ट्रेवल करना है तो बृहस्पति यहाँ पर आपको मेजरली सपोर्ट करते हुए नजर आएंगे। साथ ही बृहस्पति नवम भाव को जब इस प्रकार से देखते हैं तो आपको काफी लकी बनाते हैं। जो काम बृहस्पति के इस ट्रांजिट में आप करने वाले हैं एक साल तक, उस काम का आपको पूरा रिजल्ट मिलेगा। बट हो सकता है क्योंकि बृहस्पति बहुत ईमानदार ग्रह के रूप में, बहुत ही सीधे साधे ग्रह के रूप में है, ऐसे में थोड़ा एफर्ट आपको हर काम में थोड़ा ज़्यादा ही करना पड़ सकता है और नॉर्मली आप कुछ एक्स्ट्रा जिम्मेदारियां अपने ऊपर ले सकते हो। लेकिन मेनली जो है फोकस आप अपने ज्ञान पे कीजिएगा, अपनी एबिलिटीज़, अपनी क्वालिटीज़ पे कीजिएगा। और वास्तव में बृहस्पति के इस ट्रांजिट में आप कुछ भी अगर नया सीखेंगे वो आप लंबे समय तक अपनी लाइफ में काम में ले पाएंगे प्रैक्टिकल रूप में। बृहस्पति का नवम भाव पर प्रभाव होने की वजह से पिता से अच्छा सहयोग मिलेगा। साथ ही साथ पिता का बहुत बड़ा रोल आपकी लाइफ में इस समय हो सकता है, जैसे कि आपके करियर वगैरह में, या आपको पिता से कोई अच्छी सलाह मिल जाए। साथ ही साथ आप अगर एजुकेशनल फील्ड में हैं तो आपकी अपने गुरुजनों से काफी अच्छी बनेगी। उसके बाद बृहस्पति यहां से देखते हैं आपके ग्यारहवें भाव को। ग्यारहवां भाव जहां बृहस्पति की नीच की राशि है, ऐसे में इस समय आप धन कमाने के लिए थोड़ा ज्यादा एफर्ट कर सकते हो, आपके पैसा निश्चित रूप से आएगा हाथ में। साथ साथ में ये समय आपके लिए ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिलने जुलने का है। अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं तो बिजनेस में आप लोगों के साथ कन्वर्सेशन करें, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को लीड करें, लोगों के साथ आप बातचीत करें, उनके साथ मिले जुले, और ऐसे में आप बहुत सारे लोगों पर अपने ज्ञान का, अपनी एडवाइस का प्रभाव डाल सकते हो। तो लोगों की लाइफ में कुछ अन्य आप वैल्यू ऐड कर सकते हो। अब बृहस्पति का आपके ग्यारहवें भाव को देखा जाना मुख्य रूप से आपको धन संबंधी मामलों में काफी लकी बनाता है। ऐसे में भले ही अपनी नीच की राशि को बृहस्पति देख रहे हैं, लेकिन बृहस्पति की जो स्थिति है ट्रांजिट में वो काफी ज्यादा अच्छी है। इस वजह से इस बात की बहुत प्रबल संभावना है कि आपके धन से जुड़े हुए कार्यों में वृद्धि होगी, आपके पास पैसा हाथ में आएगा, भले ही कैसे भी आए। इसके अलावा आपको दूसरे लोगों से सहयोग भी मिलेगा। लेकिन कुछ हद तक बृहस्पति जब इस प्रकार से दृष्टि डालते हैं तो ऐसे में चांसेस इस बात के भी हैं कि आपसे भी कुछ लोग उधार मांग सकते हैं। तो ये कुछ प्रभाव रहेंगे बृहस्पति के इस ट्रांजिट के।